सुरामेरमज्जपम्मदट्ठान वेरमणि सिक्खापदं समादियामि। सुरामेरमज्जपम्मदट्ठान वेरमणि सिक्खापदं समादि।
जी।
जी जी जी।
Sudhir Raj ji आइए अपना कंसेप्ट दीजिए। Sudhir Raj Singh सर।
भैया मेरा तो मेरा तो कोई कंसेप्ट नहीं है सारा कंसेप्ट संघ का है। मेरा तो मेरा तो सीधा सा कंसेप्ट है कि मुझे दो टाइम रोटी चाहिए और और छत पे चाहिए घर सर पे चाहिए छत बारिश से बचाने के लिए। और बाकी संघ का कंसेप्ट अब बताओ अपना देना है या संघ का देना है? जल्दी बोलो।
नहीं शंका तो शंका शंका। अपना तो संबंध हुआ ही पड़ा है।
<laughs> अच्छा तो आज आज मैं थोड़ी देर के लिए माइक खोल रहा हूँ दो मिनट के लिए सबके और मुझे थोड़ी मदद करना कंसेप्ट बताने में ठीक है? आ, हम दो दो मिनट एक गेम खेलेंगे और सब मुझे बताना क्योंकि कंसेप्ट की मैं तैयारी कर रहा था तो थोड़ी सी दिक्कत आ गई तो आज सब मेरी मदद करेंगे ठीक है?
ये ठीक है।
अच्छा कुछ नाम मैं बोलूँगा बाकी नाम आप बोलना। बहादुरगढ़ गंगा गढ़ मुक्तेश्वर रायगढ़ जूनागढ़ गढ़ कुंडार गढ़ चिरोली। अभी आगे बताओ शहर के या गाँव के नाम जिनके आगे पीछे गढ़ लगा हुआ है। एक एक करके बताओ जिसको याद आ रहे हैं इनके अलावा।
रायगढ़।
रायगढ़।
रायगढ़ महेंद्रगढ़।
अलीगढ़।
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 अलीगढ़ बाबूगढ़।
फतेहगढ़।
छत्तीसगढ़।
फतेहगढ़।
फतेहगढ़ छत्तीसगढ़। और?
छत्तीसगढ़ फतेहगढ़ हाँ।
फतेहगढ़।
मंडनगढ़।
कोमलगढ़।
गढ़ मुक्तेश्वर।
गढ़ मुक्तेश्वर हो गया।
टीकमगढ़।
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 टीकमगढ़ और कोई गढ़?
भामरागढ़ भामरागढ़।
भामरागढ़। अच्छा गढ़ी बताओ गढ़ी गढ़ी बताओ गढ़ी कितनी है गढ़ी?
रायगढ़ी।
हाँ।
रायगढ़ ही नहीं रायगढ़ है।
चित्तौड़गढ़।
हरियाणा में तीन है गढ़ी।
तीन गढ़ी हरियाणा
शिवगढ़ी शिवगढ़ी।
अच्छा।
सिलगुड़ी सिलगुड़ी है।
चलो आज आपने मेरी बहुत मदद कर दी अभी मैं आपके माइक बंद कर रहा हूँ। जितने भी आपने गढ़ और गढ़ी बताने में मेरी मदद की आज इनको और भी ये बहुत ज़्यादा है। दरअसल भारत में हर पाँच किलोमीटर दस किलोमीटर पे बहुत सारे गढ़ और गढ़ी हैं। और आज का जो दिन है हमारा स्पेशल है वो है उद्देशिका और गणतंत्र का। यानी कि जो हमारा भारत गणराज्य संघ है उसका विशेष दिन है क्योंकि 26 जनवरी आ रही है और एक आध दिन में हम अच्छी तरह से इसको 26 जनवरी को मनाने वाले हैं। तो गढ़ जितने भी नाम आपने लिए और गढ़ का जो मतलब है पाली के अंदर, जिसको आप बड़ी शान से बोलते हैं, जन गढ़ मन अधिनायक जया हे, भारत भाग विधाता।
भाग्य बोला जाता है, मगर असली जो शब्द है वो भाग है। भाग्य कोई शब्द पाली के अंदर या हमारे पुराने इतिहास में है ही नहीं। भाग को ही भाग्य किया गया है। भाग माने हिस्सा होता है और भाग्य माने हिस्से वाला। यहाँ जो जन गण मन अधिनायक है, ये बड़े कमाल की चीज है। जन माने तो हो गया व्यक्ति, और गण माने होता है व्यक्तियों का समूह, और पुराने समय में भिक्खुओं के समूह को भी गण बोलते थे, दो समूह को गण बोलते हैं। तो जन गण और मन हमारा माइंड है, और अधिनायक का मतलब होता है एक तरह से उसको चलाने वाला, यानी कि उसका लीडर, यानी कि मन जो है वो हमारा उसको चलाने वाला है, लीडर है। जय है यानी कि जीते, जय है। भारत भाग विधाता, भारत का जो हिस्सा है, यानी पूरी दुनिया में जो भारत का हिस्सा है, भाग्य नहीं है, भाग्य से कोई अर्थ नहीं निकलता, भाग और भाग्य एक ही बात है, इसका मतलब हिस्सा। भारत का जो हिस्सा है उसका विधाता यानी कि उसका निर्माता, यानी कि हम समूह लोग जन के अपने भारत के इस भाग के निर्माता हैं और उनकी जीत हो, उनकी जय हो। तो ये जो भारत गणराज्य परिषद है, इसमें जो गण शब्द आता है ये बहुत पुराना शब्द है कि जितने आज आपने बोले, जितने भी कुंभलगढ़, जूनागढ़, टीकमगढ़, रायगढ़, गढ़ मुक्तेश्वर, इन सबके मायने पुराने समय में हमारे पड़ते हैं। इसलिए भारत को भारत गणराज्य संघ कहने से कोई मना नहीं कर सकता। इसलिए पार्लियामेंट में किसी की हिम्मत नहीं हुई कि जब भारत गणराज्य संघ या भारत गणराज्य स्टेट इसको बोला गया तो कोई गढ़ का विरोध करता। हालांकि काम इसमें उल्टे हो रहे थे जब तक ये गणराज्य संघ नहीं बना, क्योंकि ये जो गणराज्य की बजाय ये राजाशाही हो गया, ये राजा का स्टेट हो गया, मगर इसके नाम इतने पुराने हैं जिससे गारंटी होती है कि ये गणराज्य संघ है। इसके गांव-गांव में गढ़ी है, गढ़ी। पाली के अंदर जो ढक्कन वाला डे है वो है ही नहीं, यानी हमारी पुरानी भाषा में ढक्कन वाला डे है नहीं, इसलिए गढ़ या गढ़ गंगा वाला जो दोनों गढ़ हैं, दोनों का मतलब एक है। यानी हम गढ़ मुक्तेश्वर बोले या गढ़ मुक्तेश्वर बोले, लिखें अलग अलग, मगर मतलब दोनों का एक है। तो गढ़ है या गढ़ी है या गढ़ी है। इसलिए गढ़ तंत्र जो होता है वो हमारा पुराना तंत्र है। तंत्र का मतलब क्या होता है? तंत्र पाली में है, इसको बाद में त्रय से बदल दिया। त्रय हमारा शब्द नहीं है, वो पाली में नहीं होता, उसको बाद में बदला तो उसको बोलते हैं गणतंत्र कर दिया। और तंत्र का मतलब होता है धागा, यानी जिसको बांधता है, या सूत बोलते हैं, बाद में सूत बोला गया है इसको, सूत बोलते हैं धागा, या इसको हम कह सकते हैं कि ये प्रणाली है। प्रणाली का मतलब नाली है जो इसको रेगुलेट करती है, या व्यवस्था, यानी इसको सिस्टम भी बोल सकते हैं अंग्रेजी में। सिस्टम का मतलब तंत्र माने धागा या व्यवस्था या प्रणाली, ये सारे नाम इसके आते हैं। तो ये जो गणतंत्र है, जिसको गणतंत्र बोला जाता है, ये हमारी पुरानी सभ्यता है जो समण संघ में चलती है। अगर समण संघ में आप देखोगे तो समगण है इसके अंदर। समण का मतलब समगण, समता के गण, समता का समूह, समता के समूह का संघ।
इसलिए ये शब्द इतना इंपॉर्टेंट है कि हम इसको हर गांव हर शहर में देखते हैं मगर जानते नहीं, क्योंकि गढ़ का गढ़ी कर दिया, ढक्कन वाला बना दिया और दोनों में अंतर कर दिया। दोनों में अंतर है ही नहीं, पाली में ढक्कन वाला है ही नहीं। तो इसलिए गढ़ गढ़ी या जितने भी गढ़ हैं वो हमारे समूह, जब हमारे समूह चलते थे उनके नाम है। वहां लोग रहते थे, वहां भिक्खु रहते थे, उन जगह के नाम। जैसे गढ़ मुक्तेश्वर है, गंगा के किनारे है, तो मुक्तेश्वर संस्कारित हो चुका है। पाली में है इसका मुक्त इसीवर, मुक्त माने जो मुक्त करता है, यानी कि राग और द्वेष से जहां लोग मुक्त होते हैं, तो वहां भिक्खुओं का गढ़ रहा होगा। गंगा के किनारे जहां पानी नदी बहती है वहां गांव भी होते हैं और भिक्खु वहीं रहते थे, तो वहां भिक्खुओं का गढ़ रहा होगा और वो मुक्त करता होगा राग द्वेष से। और इसी माने होता है वैज्ञानिक और वर माने होता है श्रेष्ठ, यानी कि वहां अच्छे श्रेष्ठ भिक्खु रहते होंगे, साइंटिस्ट रहते होंगे जो दुखों से मुक्त करते होंगे। इसलिए उस जगह की बड़ी मान्यता है, इसलिए उसको गढ़ मुक्तेश्वर की जगह गढ़ मुक्तेश्वर। जितने भी मुक्तेश्वर हैं, मुक्तिसीवर हैं, उनको मुक्तेश्वर कर दिया है। थोड़ा नाम बदला और हमारी सारी प्रॉपर्टी उनकी होगी। तो सारे गढ़ और गढ़ी हमारे हैं जितने भी हैं। इसके अलावा बहुत सारी चीज हमारी है जो चलती रहती है जैसे जैसे आएगा। तो जो गढ़वाल है, जो गढ़वाली है, और जो पुराने मुस्लिम लोग बदल चुके हैं, भारत में तो मुसलमान थे नहीं, मुसलमान तो बाहर से आए, यहाँ तो सारे सारे लोग पाली भाषा के जानकार थे और बुद्ध के मानने वाले थे और सम्राट अशोक के अपना राजा मानने वाले और उसी की सेना में शामिल, उसी के वैज्ञानिक, उसी के डॉक्टर, उसी के पढ़े लिखे। तो जो लोग कन्वर्ट हुए वो अपने आप को कहते हैं अब्दुल गनी। अब्दुल गनी, ये गनी जो शब्द है ये पाली का शब्द है, दरअसल ये गणी शब्द है, यानी गण वाले, वो समूह वाले लोग थे। तो इसलिए अगर कहीं गण या गणी मिलता है और मुसलमानों भी मिलता है तो वो पुराने buddhist लोग हैं जो गण वाले लोग हैं, इसलिए वहां वो गनी लिखते हैं अपने आप को, और यहाँ हम गणी या गढ़वाल या गढ़ या गढ़ बहादुर या गढ़ कुबर, तो ये सारे नाम यहाँ आते हैं। इसलिए गढ़ से जितने आपने देखा होगा कि गढ़ के कुछ रक्षक भी होते थे, जिनको बोलते हैं गढ़ राक्षस। राक्षस तो पाली में शब्द है, छह हमारे यहाँ नहीं होता। गढ़ रक्षक यानी गढ़ की रक्षा करने वाले, तो समूह की रक्षा करने वाले कुछ लोग होते थे। आज तो उनको सेना या सैन्य सिपाही बोलते हैं। तो गण रक्षक, तो गण को कुछ देने वाले भी होते थे, तो उनको बोलते थे गण देवता, यानी देने वाला, तो देने वाला, तो गण देवता हो गया। तो गण समज्जा होती थी, गण समज्जा का मतलब है समारोह, तो गण समज्जा होती थी, तो गण समारोह बहुत सारे होते हैं, गण उत्सव बहुत सारे होते हैं, तो गण समज्जा हुआ करती थी, तो गण के उत्सव, तो गण भोज हुआ करता था, यानी समूह का भोज, जिसको आज हम समूह भोज बोलते हैं, वो गण भोज होता था। तो गण परिसा भी होती थी। गण परिसा मतलब गण जहाँ बैठता है और जहाँ सारा सारा काम करता है। तो गण का एक वैज्ञानिक भी होता था जिसको गण इसी बोला करते थे, ये गण इसी है। और उस गण इसी को आज भी हमारे यहाँ नाम में बोलते हैं गणेशी और गणेश। अरे ये गणेश का छोरा है, ये गणेशी का छोरा है। बहुत सारे नाम हमारे लोगों के गणेश हैं और गणेशी हैं। गणेशी भी बोलते हैं, गण के साथ गणेशी बोलते हैं और गणेशा भी बोलते हैं। तो वो जो गण के जो बहुत श्रेष्ठ वैज्ञानिक हुआ हुआ करते थे, इसी हुआ करते थे, उनको गणेशी और गणेश और गणेशा बोला करते थे। ये सारे सारे गण थे, इसलिए भारत को भारत गणराज्य संघ बोलते हैं। इसके कण कण में गण है, कण कण में। और इसकी जो पहली लाइन है, इसके जो, इसका जो गान है, जन गण मन, उसमें गण आता है। गण को हम ऐसे समझ लेते हैं कि ये गण तो ऐसी साधारण सा है, साधारण नहीं है। हमारे जीन में और हमारे खून में और हमारे समण के अंदर जो रह है, ये गण से बनता है। गण बहुत कमाल का और बहुत जानकारी का और बहुत ज्यादा अपनी सत्ता और अपना जो इतिहास है उसका शब्द है। इसलिए अब जब भी कभी आप सड़क पर निकलो और कहीं आपको गली दिखाई दे, गड़ा दिखाई दे, गढ़ दिखाई दे, तो आप समझ लेना कि यहाँ हमारे लोगों का समूह कभी रहा था, अभी वो भूल भाल गया है, मगर नाम नहीं जाते। इसलिए नाम सारे सारे आप देखोगे तो आपको सारा का सारा बहुत आसानी से पता चल जाएगा, क्योंकि ये सेवेंटी थर्ड जो रिपब्लिक डे है, यानी कि <clears throat> Republic day का मतलब होता है जन द्वारा शासित, यानी गण द्वारा शासित, यानी हमारे द्वारा ही चलाने वाला, जिसको हम खुद चलाते हैं अपने सिस्टम को, उसको रिपब्लिक बोलते हैं। तो सेवेंटी थर्ड रिपब्लिक डे है जो 26 जनवरी 1950 से आरंभ होता है। तो 26 जनवरी 1950 से पहले यहाँ रिपब्लिक यानी गणतंत्र की व्यवस्था नहीं थी। बुद्ध के समय गणतंत्र की व्यवस्था थी, तंत्र की व्यवस्था थी, गण सिस्टम था, गण परिषद थी, गण रक्षक थे, गणेशी थे। और जैसे जैसे वो टाइम जाता गया, ये सिस्टम चला गया। उसके बाद ये सिस्टम जब लागू हुआ तो फिर 1950 26 जनवरी से ये मान्यता हुई जो आज तक चलता है। तो इसका जो दिन आप मनाएँगे, इसको गणबंधन के रूप में मनाइए। गणबंधन का मतलब है कोऑपरेशन, यानी जुड़ना और जोड़ने के रूप में। एक कमाल की बात यह है कि <clears throat> हम जो यहाँ रोज बोलते हैं जुड़ना है, जोड़ना है, जुड़ना है, जोड़ना है, ये पाली के शब्द नहीं है, क्योंकि चलते ये हैं इसलिए इनको बताते हैं। ये असली शब्द है योग करना है, योग करना है, योग योगित होना है, योग करना है, या योग की बजाय आप कह सकते हैं जोग करना है। योग और जोग का मतलब होता है जोड़ना। पुराने समय में कहते थे कि योग करो या जोग करो, इसका मतलब है कि अपनी अच्छाइयों को असेंबल करो, जोड़ो। तो जोड़ने का शब्द बाद में बना है। तो हमें योग करते रहना चाहिए, हमें जोग करते रहना चाहिए और हमें जोड़ते रहना चाहिए। और बिहार के अंदर जोड़ से जोर हो गया, यानी वहाँ रे को रे बोलते हैं, तो इसलिए योग से जोग हुआ, जोग से जोड़ हुआ, जोड़ से जोर हो गया। जोड़ते हैं हम इसको। बिहार के लोग कहते हैं हम लोगों को जोड़ते हैं, जोड़ते नहीं बोलते, वो रे को खा जाते हैं, रे रे बोलते हैं।
तो ये जुड़ना और जोड़ना जो शब्द है, ये पुराना योग और जोग है जो आज के समय जुड़ना और जोड़ना है। और पहले तो सारे के सारे गढ़ों में रहते थे तो जुड़े हुए थे, इसलिए छोटे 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 गढ़ और गढ़ी जहां जहां थे उनसे मिलकर ये पूरा भारत बना, इसलिए इसको भारत गणराज्य संघ बोला जाता है। तो दोबारा से वही कवायद स्टार्ट करनी है, क्योंकि लागू किसी चीज के होने से वो चीज बनती नहीं है। कोई ये कह दे कि आज से भारत का संविधान 1950 से लागू हो गया और अब ये रिपब्लिक हो गया, मगर इसकी कल्चर में और इसकी जड़ों के अंदर बहुत सारी पुरानी चीजें चलती हैं जो सोसाइटी के अंदर बहुत ज्यादा चलती हैं और उनकी मान्यताएं हैं। इसलिए कोई सिस्टम जब लागू होता है तो वो सिस्टम सरकारी रूप से तो लागू हो जाता है, मगर सरकार में जो लोग बैठे हैं वो भी डरते हैं, एक साथ लागू नहीं कर सकते क्योंकि लोग उछल ना जाएं, बिदक ना जाएं, कभी उनको निकाल के बाहर ना खड़ा कर दें, उनके विरुद्ध वोटिंग ना कर दें। इसलिए पुराने सिस्टम भी चलते रहते हैं और पुराने सिस्टम कई बार हावी हो जाते हैं, कई बार वो बड़े हो जाते हैं, कई बार नया सिस्टम कमजोर पड़ जाता है। अभी वो स्थिति चल रही है कि जो संविधान लागू हुआ था वो पूरा नहीं चलता और जो पुराने सिस्टम हैं, जो पुराने तंत्र हैं, जो पुरानी प्रणाली चल रही है वो अभी हावी है। और कमाल की बात तो यह है कि लोग नए सिस्टम में रोटी खाते हैं, नए सिस्टम में अपने आप को एनरोल कराते हैं, संविधान के तहत सारे काम करते हैं और पुरानी मान्यताओं को पानी देते हैं और पुरानी मान्यताओं को पैदा करते हैं, क्योंकि कुछ लोगों को उससे फायदा होता है, संविधान को उससे नुकसान होता है। क्योंकि जो पुरानी संविधान, जो पुरानी व्यवस्था है वो गणतंत्र पर आधारित नहीं है, वो गण परिषद पर आधारित नहीं है, वो व्यक्ति तंत्र पर आधारित है, व्यक्ति के सिस्टम पर आधारित है, वो लोगों के बहुत छोटे समूह पर आधारित है। और जो नई प्रणाली है जिसको संविधान बोलते हैं, ये पूरे गण पर आधारित है। इसलिए इनकी टक्कर आपस में होती रहती है और ये बड़ी साइलेंट रूप से चलती है, ये ओपन नहीं चलती है। ओपन इसलिए नहीं चलती कि आदमी ऊपर से तो कहता है कि मैं संविधान की शपथ लेता हूं, संविधान को मानता हूं और संविधान मेरा सर्वोपरि है और संविधान से देश चलता है, और काम वो करता है जो असंवैधानिक है, जो विसंवैधानिक है, जो गण परिषद की बजाय व्यक्तिवाद पर है, लोगों को खुश करने के लिए या अपने आप का कोई एजेंडा सेट करने के लिए या अपनी बात करने के लिए। तो इस व्यवस्था को लागू कौन करेगा? सर, एक पार्लियामेंट ने 1950 में कह दिया ये ला, ये लागू हो गई, मगर लोग जब तक इसे अपनी प्रैक्टिस में लेके नहीं आएंगे तब तक लागू नहीं होती है। <clears throat> ये ठीक ऐसे है कि जैसे आपने बच्चे से कह दिया है बच्चे चोरी करना पाप है, चोरी नहीं करनी चाहिए और तुम चोरी मत करना। आपने बच्चे को कह के छोड़ दिया और आप खुद कहीं ना कहीं कहीं उल्टे सीधे काम कर रहे हैं और बच्चा आपको देख रहा है तो बच्चा हंसता है, बच्चा मजाक करता है, कह रहा है ये कमाल की बात है, तो वो प्रैक्टिस में नहीं आएगा। इसलिए वो लोग अगर प्रैक्टिस ना करें तो बच्चे को समझदार होना चाहिए। तो हम लोगों को समझदार होना चाहिए कि जो चीजें वहां प्रैक्टिस में करनी है वो यहाँ प्रैक्टिस में लेके आए। इसलिए संवैधानिक चीजों के तहत में सारे काम करने हैं। तो सारे काम तब करोगे जब इकट्ठे होगे, क्योंकि इंडिविजुअल तो सारे काम कर नहीं सकते, लोग आपको करने नहीं देंगे। तो इसलिए कि संविधान दोबारा से लागू हो जाए, संविधान अभी है और संविधान की सारी बातें मानी जाएं, उसमें जो बातें बाबा साहब नहीं जोड़ पाए वो बातें भी जुड़ जाएं और हम अपने अधिकारों को और पूरे देश को हम आगे बढ़ा सकें और पूरी दुनिया में नाम कमा सकें।
इसलिए इकट्ठा होना है। अब लोग कहेंगे कि इकट्ठा होने से संविधान का क्या लेना देना है, क्योंकि संविधान की जो शर्त है वो ये है कि अगर मेरे को लागू करना है तो बहुमत होना चाहिए। अगर मेरी पूरी बात को मनवाना है तो आपके पास बहुमत होना चाहिए। आप मुझे वर्ड टू वर्ड मनवा सकते हैं अगर आपके पास इक्यावन परसेंट बहुमत है। अगर आपके पास 49 परसेंट बहुमत है, आपके पास 49 परसेंट लोग हैं, तो आपकी बात डाउन हो जाएगी। फिर मेरी बात को बदला भी जा सकता है, खराब भी किया जा, जा सकता है। ये संविधान बताता है। ये उसके अंदर गुण भी कह सकते हैं, अवगुण भी कह सकते हैं, क्योंकि उसमें बदलने का नियम है। इसलिए कोई आदमी खराब नियम से बदल भी सकता है और अच्छे नियम से बदल भी सकता है। तो जैसे लोग आएँगे वैसा बदलेंगे। तो लोग अच्छे रहें इसलिए उनसे हमेशा पूछते रहना चाहिए। मगर प्रजातंत्र में, लोकतंत्र में एक व्यक्ति नहीं पूछ सकता, एक व्यक्ति अपनी बात नहीं कर सकता। प्रजातंत्र में तो प्रजा चाहिए, व्यक्ति नहीं चाहिए। तो अगर प्रजातंत्र समझते हो, रिपब्लिक समझते हो, पब्लिक समझते हो, तो पब्लिक बनना पड़ेगा। और पब्लिक बनने के लिए वी द पीपल होना पड़ेगा, और वी द पीपल होने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी। कहने से वी द पीपल नहीं होते। उद्देश्य का पढ़ने से लिबर्टी, फ्रेटर्निटी या जस्टिस या इक्वलिटी नहीं आती है। उद्देश्य का पढ़ने से सिर्फ इनके नाम आते हैं कि हम, हमको समता चाहिए, हमको न्याय चाहिए, हमको बंधुता चाहिए। ये सब याद हो सकता है मगर लागू नहीं हो सकता। बार बार वाचन करने से, बार बार वाचन करने से याद तो रहेगा मेमोरी में कि ये चीज है, ये चीज है, मगर अगर इसको पढ़ के खुश हो गए और काम नहीं किया तो उसका कोई फायदा नहीं है। थोड़ी देर बाद उसे कोई पढ़ने भी नहीं देगा, कहेंगे ये सब भी खराब है, ये न्याय, ये जो जस्टिस है, ये लिबर्टी है, ये फ्रेटर्निटी है, ये तो शब्द ही बेकार है, इन शब्द को खत्म कर दो। तो हो सकता है कि प्रियम्बल से ये शब्द भी गायब हो जाएं, आप कुछ नहीं कर सकते, अभी कर सकते हैं। इसलिए समण संघ विद द पीपल में सभी जितने भी लोग हैं जो समण हैं, समण का मतलब आज के समय के S C, S T, O B C, और उस समय के लगभग सारे लोग अशोक के समय के और बुद्ध से पहले के समय के जो बमण नहीं है, बमण को छोड़ के सारे लोग समण, उनको फिर इकट्ठा हो जाना चाहिए जैसे वो पहले इकट्ठा थे। इकट्ठा होने की तो उनको आदत है, अभी थोड़े से वो बिखर गए हैं या किसी ने बिखेर दिए हैं, याद दिलाएंगे तो इकट्ठे हो जाएंगे। और इकट्ठा होना कोई मुश्किल काम नहीं है, सबसे आसान काम है। अगर आप ये समझ जाते हैं कि इकट्ठा होने से आपके बच्चे बचेंगे, संविधान को साइड में रखिए, क्योंकि संविधान बचता है तो बचता कौन है? संविधान अगर बचता है तो संविधान को मानने वाले लोग बचते हैं, और संविधान के मानने वाले लोग अगर बचते हैं तो उनके बच्चे बचते हैं, और उनके बच्चे बचते हैं तब उनको ये सेटिस्फेक्शन रहेगा कि हमने कुछ किया। तो बच्चे बचाने के लिए हमको इकट्ठा होना है। बच्चे खतरे में हैं तो लोग कहते हैं बच्चे कैसे खतरे में हैं? अरे भाई आपके बच्चों को नौकरी नहीं है अब, तो नौकरी देगा कौन? पाकिस्तान तो नौकरी देगा नहीं, क्योंकि वो तो भारत से अलग चला गया।
जब संविधान, जब देश आज़ाद हुआ था, उससे पहले पाकिस्तान एक ही था, भारत ही था सारा सारा, अब तो अलग हो गया तो वो तो नौकरी देगा नहीं। तो आपको अफ़गानिस्तान भी नौकरी नहीं देगा। असोक के समय में तो अफ़गानिस्तान भी भारत में था, वो भी नहीं देगा। तो नेपाल भी नहीं, नहीं देगा, वो भी भारत में था। तो भूटान भी नहीं देगा, वो भी भारत में था। तो देगा कौन नौकरी आपको? तो आपके बच्चों को काम कौन देगा? तो काम देने की ज़िम्मेदारी भारत की है, क्योंकि आप भारत के नागरिक हो, किसी और देश की ज़िम्मेदारी नहीं है। तो ये संविधान में हक होता है कि हर व्यक्ति को काम देने की ज़िम्मेदारी देश की है, यानी देश के संविधान की है, मगर लागू नहीं होती ये बात। लागू कैसे हो? क्योंकि आप डिमांड नहीं करते, आप मांगते नहीं। आप कहोगे हम तो मांगते हैं, भाई आप मांगते तो हो, मगर संविधान के अकॉर्डिंग नहीं मांगते। आप मांगते हो अलग अलग संगठन बनाकर। आप साल में हज़ारों सम्मेलन करते हो, हज़ारों बार डिमांड करते हो, हज़ारों बार सड़क पर आते हो, संविधान तक आवाज़ नहीं जाती आपकी। संविधान कहता है we the people, I need we the people, I want we the people. संविधान वांट वी द पीपल, उसको वी द पीपल चाहिए। आप वी द पीपल बनते नहीं, आप आई द पीपल बनते हो। आपका ईगो और अहम इतना ज़्यादा हो जाता है, इतना ज़्यादा हो जाता है कि आपको समझ में नहीं आता कि आप कर क्या रहे हो। तो उनतीस लाख संगठन जिसमें चार लाख एक्टिवेट हैं, ये सारे सारे संगठन एक ही डिमांड करते हैं, संविधान को बचाना है, संविधान खतरे में है। और कितनी कमाल की और कितनी शर्म की बात है कि सारे अलग अलग बचा रहे हैं। और संविधान कहता है कि अलग अलग बचाओगे तो मैं ना बचूं, मैं तो मर गया। सारे इकट्ठे होके आ जाओगे तो मैं बच जाऊँगा, कुछ मत करना, सारे इकट्ठे हो जाओगे। भाई इतनी सी बात आपको समझानी है। क्यों समझानी है आपको? क्योंकि जो आपको समझाते थे, जो आपके नेता थे, जो आपके प्रधान थे, वो समझ नहीं पा रहे इस बात। उनकी ना बुद्धि में कुछ गड़बड़ हो गई है। वो कुछ और कहीं और से Ambedkar को पढ़ के आए हैं, वो कहीं और से बुद्ध को पढ़ के आए हैं, वो कहीं और से पेरियार को पढ़ के आए हैं, वो कहीं और से ज्योतिबा फुले को पढ़ के आए हैं, वो कहीं और से साधु संतों को पढ़ के आए हैं। उनकी बुद्धि में जरा सी बात नहीं घुस रही है कि जब संविधान को बचाना है तो इकट्ठे होकर बचता है संविधान। उनतीस लाख संगठनों में कैसे बचेगा? अलग अलग सम्मेलन लगाओगे अलग अलग पैसा खर्च करोगे समाज का, संविधान की आवाज़ नहीं जाती, सुनता ही नहीं वो, कहता बहुत थोड़े से लोग हैं, इनकी नहीं सुनी जाती। तो इसलिए ये काम आपको करना पड़ेगा। तो ये काम किया, ऐसा नहीं है कि ये काम नहीं किया, ये काम किया, सब लोगों के पास हम गए। अभी 26 जनवरी आ रही है, आपको सारा डाटा मिलेगा कि कितनी मीटिंग की, किसके हाथ जोड़े, किसके पैर जोड़े, कितनी, कितना काम हुआ। तो उनके हाथ जोड़े, उनके पैर जोड़े, उनको बुलाया। आठ नवंबर उन्नीस को उनको बुलाया। उससे पहले उनकी सब पे फ़ोन पर खुशामद करी, लोग यहाँ आए, आके बात कर गए, मेमोरेंडम पर साइन भी कर गए।
पर किसी ने भी मीटिंग में ये नहीं कहा कि हम सब इकट्ठे हैं और वास्तव में संकट आ रहा है। ये तो कह रहे हैं हाँ आप ठीक कह रहे हो, इकट्ठा होना चाहिए, ये है वो है, मगर ये नहीं कहा किसी ने भी कि हम अभी इकट्ठा होते हैं या तीन दिन में इकट्ठा होते हैं या आज ये काम हम अभी खत्म करते हैं, ये इकट्ठा होना चाहिए। और सारे लोग हाथ झाड़ के चाय पी के बिस्कुट खा के और अपना नाश्ता खाना खा के चले गए, समाज की कोई चिंता नहीं। तब हमको ये समझ में आया कि भाई ये सारे के सारे जितने भी लोग हैं अपने आप को बहुत ऊंचा मान बैठे हैं, और ऊंचा मान बैठने में इनकी गलती नहीं है। हमने इनको इतना मान सम्मान दिया, इतना आदर दिया, क्योंकि ये समाज का काम करते हैं, तो इनके दिमाग में कुछ गड़बड़ हो गई, इनका कोई पेच ढीला हो गया। अब ये जमीन पे बैठने को तैयार नहीं है, अब ये एक साथ अपने भाइयों के साथ मिलकर चलने को तैयार नहीं है, और अब ये मिलके संविधान की बाबा साहब की बात को मिलके मानने के लिए तैयार तैयार नहीं है। इतना उम्र मेरी हो गई, सारे बाल सफेद हो गए, मैंने कभी इन सारे संगठनों के नेताओं को एक साथ नहीं देखा, एक बात करते हुए नहीं देखा। कितनी मुसीबत आए, इलेक्शन आते हैं, इलेक्शन में सब अलग अलग खड़े होते हैं, पिटते हैं सारे, सब हार जाते हैं, फिर दो दो तीन साल बाद इलेक्शन आते हैं, फिर अलग अलग खड़े होते हैं, फिर पिटते हैं, फिर दो तीन साल बाद इलेक्शन आते हैं, फिर पिटते हैं। भाई कितनी बार पिटोगे भाई, पिटते पिटते बेशरम हो गए, तुमको शर्म नहीं आई, तुमको एक छोटा सा मैथमेटिक्स समझ में नहीं आया कि भाई जनसंख्या तुम्हारी 21 परसेंट बाईस परसेंट है, तीस पैंतीस परसेंट पर तुम्हारा एमएलए एमपी जीतता है, तुम्हारे पास में बीस इक्कीस परसेंट से ज्यादा वोट है नहीं, सारी वोट तुम्हें पड़ती नहीं है, तुम सैकड़ों टुकड़ों में बटे हुए हो, तुम कैसे जीतोगे, कैसे बना लोगे भाई? इतनी छोटा गणित समझ में नहीं आता, तुम कौन सी यूनिवर्सिटी में पढ़ के आते हो, तुम कौन सा एनालिसिस करते हो? मगर हर व्यक्ति इस उम्मीद में कि मैं ही बनूंगा प्रधानमंत्री और मैं ही बनूंगा मुख्यमंत्री, हमारा बेड़ा गर्क करते हैं। जबकि बाबा साहब ने उनको कहा था कि ये जो पॉलिटिकल रिजर्वेशन है ये एस सी एस टी के लिए है। अब वहां एस सी एस टी नहीं जाते, अब वहां cast जाती है, कास्टें जा रही हैं, जिनको बाबा साहब खत्म कर गए थे वो कास्टें जा रही हैं। cast के नाम पे दोबारा से वोटिंग इलेक्शन होता है और कास्टों का खूब प्रचार होता है दबा के। हमारी तो मौत के हर बार प्रचार होता है हमारी मौत का। ये बात उनको समझ में नहीं आती, तो उनको समझाया बताया, नहीं माने तो हमारी दिमाग खराब हो गया कि अब क्या करें, क्योंकि हमने उनको ये कहा कि भाई नेता आप ही रहोगे हमारे, सब इकट्ठे हो जाओ, हम आपको रिक्वेस्ट कर रहे हैं इकट्ठे हो जाओ। तब हमको एक बात समझ में आई कि भाई उंगली टेढ़ी करनी पड़ेगी, <clears throat> ये घी नहीं निकलेगा, ये घी बड़ा बेशरम हो गया है, ये जो हम इनको चंदा धंधा देते हैं उससे ये बहुत कंफर्टेबल जोन में है, ये कोई मेहनत मेहनत नहीं करते, ये साल में दो बार पर्चे निकालते हैं, पर्चियां काटते हैं, दो दो चार ही जुलूस करते हैं, बाबा साहब के जन्मदिन का, बाबा साहब के मरण दिन का, एक आध बुद्ध का, और उसके बाद ये घरों में बैठ जाते हैं, बस इनका काम हो जाता है। कोई इनको कहीं कोई बुला लेता है, टिकट विकट मिल जाता है, बस ये काम इनका चलता है। तो हमें जिंदा रहना है, हमें बचना है, तो हम क्या करें? तो ये तय हुआ कि भाई हमको जिंदा रहना है तो मेहनत कौन करने आएगा? पर मेहनत करने के लिए अमेरिका से नहीं आएगा, हमको जिंदा रहना है तो हम ही को काम करना पड़ेगा, हमें अपने बच्चे बचाने हैं तो हमें ही लड़ना पड़ेगा।
जैसे पुराने समय में होता था। जैसे पुराने समय में सारे लोग अपना खेती का काम भी करते थे, अपना अपना जंगल का काम भी करते थे, अपना लकड़ी बनाने का काम भी करते थे, अपना पत्थरों पर लिखाई का काम भी करते थे, मगर जब कभी समस्या आती थी तो सारे सारे मिलकर गढ़ परिषद बनाते थे, गढ़ में बैठते थे और हर व्यक्ति की ड्यूटी लगती थी कि भाई इमरजेंसी है, अब ये काम तुम्हें करना है, ये काम तुम्हें करना है, ये काम तुम्हें करना है, अब नॉर्मल सिचुएशन नहीं है। तो अब भी आपातकाल है, नॉर्मल सिचुएशन नहीं है। इसलिए हमें अपने रेगुलर काम के साथ साथ में अब बाबा साहब को पे बैक टू रियल में संघ करना है, पे बैक टू संगठन नहीं करना है, क्योंकि संघ को करना है तो पे बैक टू संघ करने के लिए बाबा साहब ने जो आदेश दिया है कि आपको रिसोर्सेज का पांच परसेंट देना है और आपको अपने टाइम का पांच परसेंट देना है और पैसा नहीं देना है। इसलिए संघ पैसा कभी नहीं लेगा, जिंदगी में भी ना किसी की मेंबरशिप काटेगा, ना किसी पैसा लेगा, ना कभी चंदा लेगा, किसी पब्लिक से पैसा नहीं लेगा। तो क्या लेगा संघ? संघ लेगा जो लोग हैं उनकी शक्ति, और उस शक्ति से संघ अपने आप को बचाएगा। तो शक्ति कैसे लेगा? शक्ति होती है गढ़ में, जो गण आज जिसका हम जिक्र कर रहे हैं आज, उस गण में शक्ति होती है। इंडिविजुअल व्यक्ति में शक्ति नहीं होती। एक अकेला जो व्यक्ति होता है वो घूमता रहेगा जंगल में, उसे कोई भी मार देगा, वो बीमारी से, हारी से, परेशानी से मर जाएगा। मगर जब लोगों का समूह आता है तो लोगों के समूह में अपने आप शक्ति आ जाती है। एक ये नेचुरल प्रोसेस है कि अगर दस व्यक्ति कहीं खड़े हो जाते हैं तो दो चार पांच व्यक्ति उनके साथ में वैसे निकल जाते हैं, उनको इस बात का एहसास रहता है कि दस व्यक्तियों की शक्ति है। तो जैसे ही जानवर इकट्ठे होते हैं जंगल में तो शेर उन पर हमला नहीं करता, उन्हें पता है झुंड में है, खा जाएंगे तेरे को। इसलिए शेर भी जब अकेला निकलता है तो कुत्तों के झुंड से बच के निकलता है, उसे पता है कुत्ते झुंड में है, खा जाएंगे तेरे को, बेशक शेर है। इसलिए मधुमक्खियां जब झुंड पे हमला करती हैं तो किसी भी आदमी को खा जाती हैं। एक, एक न्यूज मैंने सुनी थी कि किसी पेड़ के मधुमक्खियां पे बाहर ढेला मारा और वहां कोई पुजारी बैठा हुआ था, उस पर सारी मधुमक्खियां चुपनी और वो पुजारी मर गया। तो ये कहानी जो मधुमक्खी की है ये बताती है कि मधुमक्खी भी मार सकती है अगर वो झुंड में हो तो, और चींटियां भी अगर एक साथ चढ़ जाएं और वो चारों तरफ से काटे तो आदमी भाग जाता है, परेशान हो जाता है, उसको समझ में नहीं आता क्या करे क्या नहीं करे। इसलिए नेचुरल प्रोसेस है कि हमको इकट्ठा होना चाहिए और हमें अपने बच्चे बचाने हैं तो हमें दूसरों के ऊपर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि दूसरे लोग खुद हमारे ऊपर हैं। ये जो नेता है ये तो भैया हमारी तरफ देख रहे हैं कि हम कब उनको चंदा देंगे और कब उनका घर का चूल्हा जलेगा। आज आप उनको चंदा देना बंद कर दो, उनके घर का चूल्हा बंद, तो उनका चूल्हा जले ना जले वो तो बात की बात है, भाई हमारे चूल्हे बंद हो गए तो सब कुछ खत्म हो जाएगा जो बाबा साहब लेके आए थे। एक अफसोस रहेगा कि बाबा साहब ने आगाह किया था कि अगर मेरा कारवां आगे ना बढ़ा सको तो पीछे मत जाना, और जीते जी कारवां वहीं चला गया तो इसको कम से कम वहां तो पहुंचा दें जहां बाबा साहब ने छोड़ा था।
नेता तो पहुँचा नहीं पाए, तो आम जनता को और हमारे जैसे लोगों को मेहनत करनी पड़ेगी। इसी मेहनत के लिए हम सब लोग इकट्ठे हो रहे हैं और लगातार लगातार इकट्ठे हो रहे हैं। और इकट्ठे होने में हमें सिर्फ जुड़ना है और जोड़ना है। जुड़ने और जोड़ने का प्रोसेस यहाँ कई बार बताया जा चुका है। आप अपना फोन नंबर डाल दीजिए, यहाँ जुड़ जाएँगे। आप अपना टेलीफोन नंबर किसी को बताएँगे तो जुड़ जाएँगे। तो जुड़ते ही हम जीतना शुरू हो जाएँगे, क्योंकि दो अप्रैल अट्ठारह को जब हम खाली जुड़े थे तो हमारा एक अधिकार बच गया। किसान जब जुड़े और सड़क पर बैठे तो उनके अधिकार बच गए। अंग्रेजों को जब भगाना हुआ तो देश के सारे लोग जुड़ गए तो अंग्रेज भाग गए। ऐसे ही जब चार लोग कहीं जुड़ते हैं तो दो चार लोग वैसे ही भाग जाते हैं। ये मुसीबत टल जाएगी अगर हम खाली जुड़ जाएँगे। जुड़ने और जोड़ने में ना पैसे खर्च होने हैं, ना कोई एक्स्ट्रा टाइम खर्च होना है। बस अपने परिवार में, अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में ये बताते रहना है, ये बताते रहना है, ये बताते रहना है कि कबूतर जब जाल में फंस जाते हैं तो जाल को उड़ाने के सिवाय कोई चारा नहीं है। और जाल तो तभी उड़ेगा भैया जब सारे एक साथ उड़ेंगे। कोई ये सोचे कि एक कबूतर जाल को उड़ा जाएगा, वो पहले मारा जाएगा। इसलिए सबको उड़ना पड़ेगा, इसलिए सबको फड़फड़ाना पड़ेगा। जाल भी कट जाएगा, बहेलिया के जो दाने हैं चुगे हैं वो भी खा जाएँगे, उसका जाल भी खा जाएँगे और आजाद भी हो जाएँगे और मस्त घूमेंगे पूरे पूरे आकाश में, जहाज में, और किसी चूहे को पकड़ लेंगे तो बाद में जाल भी कटवा लेंगे उससे, कोई समस्या नहीं है, सब हमारे साथ हैं। इसलिए उन कहानियों को सीखो जो यहाँ बहन जी बताती हैं, जो यहाँ जो लोग बताते हैं कि ये कहानियाँ पुरानी हमारी कहानियाँ जो बार बार कहती हैं, संघे शक्ति, संघ में शक्ति है, संघ में रहना है। झाड़ू का उदाहरण देते हो, अकेले तिल से सफाई नहीं होती, गंदगी साफ नहीं होती, तो भैया इनको गंदगी मान लो तो झाड़ू ही बन जाओ, तो इनको साफ कर दो। तो कहते हैं कि जो गट्ठर होगा वो एक लकड़ी टूट जाती है, सब नहीं टूटी, तो भाई गट्ठर बन जाओ, भाई कुछ तो सीख लो भाई, अगर नहीं सीखोगे तो मर जाओगे और खुद मरोगे और बच्चों को मरवा दोगे। और इस अफसोस के साथ कि हम जीत सकते थे, सिर्फ हम इकट्ठे हो जाते तो। कौन सा हमने तोप चलानी है, कौन सा बंदूक चलानी है, कौन सा हमने कबड्डी खेलनी है, कौन सा हमने दौड़ना है, कौन सा भागना है, कौन सा एजिटेशन करना है, कौन सा हमने प्रदर्शन करना है, कुछ नहीं करना, सिर्फ इकट्ठे हो जाओ, जीत जाओगे। कैसे कैसे? अरे भाई जो सिख लोग हैं दो करोड़ इकट्ठे रहते हैं, मस्त रहते हैं, पूरी दुनिया पर राज कर रहे हैं, उनका व्यापार भी चलता है, उनका बिजनेस भी चलता है, उनके लोग भी चलते हैं, खूब दहाड़ते हैं, वो खूब मस्त रहते हैं, मलंग रहते हैं, इकट्ठे हैं। इसलिए जो लोग इकट्ठे हैं वो सुरक्षित भी रहते हैं और अपना काम भी बढ़िया करते हैं। तो हम तो वैसे भी बहुत सारे हैं, एक सौ बीस करोड़ टोटल है। अगर खाली एससी की बात करें तो भी तीस करोड़ से ऊपर है, तीस करोड़ तो बहुत बड़ी संख्या होती है। इसलिए इस काम के लिए सबको गण परिषद बनानी है, छोटी छोटी गढ़ी बनानी है, छोटे छोटे गढ़ बनाने हैं और सच में इसको गणराज्य संघ बनाना है, भारत गणराज्य संघ बनाना है। अभी ये भारत गणराज्य संघ नहीं है, इसको गणराज्य संघ बनाना है। तो छोटे छोटे गढ़ बनाइए, जैसे अलीगढ़ समण संघ, जैसे बुलंदशहर समण संघ, जैसे बहादुरगढ़ समण संघ, जैसे दिल्ली समण संघ, दिल्ली में कोई मोहल्ला है जैसे मान लो उत्तम नगर है, उत्तम नगर समण संघ, बस ऐसे बनाते जाइए और उनके नाम समण संघ समण संघ रखते जाइए, गणी बनती जाएँगी, समण बनते जाएँगे और काम अपने आप होता जाएगा। ये नेचुरल प्रोसेस है, इसमें ज्यादा दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ करने की आवश्यकता है। इसमें कोई प्लान बनाने की आवश्यकता नहीं है। ये सारे प्लान पहले से बने हुए हैं, सारे नियम बने हुए हैं, एक एक करके नियम सब साथ में आ रहे हैं आपके कि कैसे कैसे नियम होते हैं। वो सारे नियम प्राचीन हैं। जो भी समण संघ में नियम आता है या जो भी प्रस्तावित होता है वो पुराना नियम है। वो विनय पीटक का नियम है, वो त्रिपिटक का नियम है, वो Suttpitaka का नियम है, वो धम्म का नियम है और वो पुराने समण संघ का नियम है। हम कोई नया नियम प्रस्तावित नहीं करते, हर चीज वही है, मगर एक साथ नहीं बताते क्योंकि एक साथ बताने का फायदा नहीं। जैसे जैसे कमी आती जाएगी वैसे वैसे नियम बनते जाएँगे और जैसे जैसे नियम बनते जाएँगे वैसे वैसे संघ और ज्यादा अच्छा तरीके से चलता जाएगा। इसलिए जुड़िए और जोड़िए, योग कीजिए। योग कीजिए मतलब जो कीजिए मतलब जोड़िए, जोड़ते रहिए। अगर जुड़ेंगे नहीं तो जीतेंगे नहीं, और जीतेंगे नहीं तो हम तो अपने काट लिए जो भी है बच्चे मर जाएँगे। इसलिए बच्चों को बचाना है तो जिद है हमारी बच्चों को बचाने की, और जिद है हमें जुड़ने की, और जिद है हमें जीतने की, और जीतेंगे ही इस बार हम, चाहे कुछ हो जाए, और बहुत जल्दी जीतेंगे। जितनी स्पीड आप दिखा रहे हो, इस स्पीड से थोड़ा सा अगर बढ़ा दिया हमने तो एक साल के अंदर 745 जिले में आप दिखाई दोगे। एक साल के अंदर 745 जिले में, और 26 तारीख को पता चलेगा कि अभी समण संघ कितने जिलों में पहुँच चुका है। 745 जगहों में एक साल से पहले अगर हम पहुँच गए तो अगले साल तक सारे गांवों में पहुँचने की गारंटी है। फिर आपकी हर मोहल्ले हर जगह गढ़ी होगी, गढ़ होगा, फिर गढ़ परिषद होगा, फिर आपको कोई चिंता नहीं होगी। फिर अगर आपके साथ कहीं कोई दिक्कत होगी तो पूरा समण संघ एक साथ कहेगा भाई ये क्या कर दिया, बस इतना कहेगा ये क्या कर दिया, वो चीज ठीक हो जाएगी। और फिर दोबारा किसी की हिम्मत नहीं होगी, करें इनके पीछे तो 30 करोड़ लोग बैठे हुए हैं, ये तो जरा सा सारा करते हैं, अब ये 40 करोड़ हो गए, वो भी सी भी आ गए, अब जरा सा सारा करते हैं तो 50 करोड़ हो गए। भाई इनको मत छेड़ो, इनको छेड़ोगे तो ये एक मिनट में पूछ लेते हैं क्या हाल चाल है तेरा। इसलिए जुड़ेंगे तो बच जाएँगे, और जुड़ेंगे तो जीत जाएँगे, और जुड़े नहीं नहीं तो जीत नहीं पाएँगे। यही सिद्धांत है प्रकृति, और यही प्रकृति कहती है। यही हमारा पूरा का पूरा जो कंसेप्ट होता है, और बार बार हम इसी को बताते हैं और इसी की प्रैक्टिस करते हैं, और आप भी इसी की प्रैक्टिस करें। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu.